नमस्कार दोस्तों, तो देखिए इस वीडियो में बात करेंगे तीन स्टॉक के बारे में जहां पे काफ़ी अच्छी तेज़ी बनते हुए देखने को मिल रही है और काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल को स्टॉक ने निकाला है। साथ ही mtnl पर एक बड़ी खबर सरकार की तरफ से आती हुई देखने को मिल रही है। बात करेंगे mtnl, rico auto graphite India stock के बारे में। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे mtnl के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं mtnl के पास काफ़ी बढ़िया बड़ा लैंड बैंक है मुंबई और महाराष्ट्र और दिल्ली जैसे प्राइम लोकेशंस पे, तो गवर्नमेंट उसको एसेट को मोनेटाइज करने का जो है प्रयास लगातार यहाँ करती हुई देखने को मिल रही है। सरकार ने mtnl के एसेट मोनेटाइजेशन के लिए पहले चरण में जो है तेज़ी दिखाना प्रारंभ कर दिया है। आगे आप देख सकते हैं वसई हिल, मुलुंड और मुंबई में सिम्फोली में करीब 36 एकड़ का एरिया गवर्नमेंट ने चूज़ किया है, जिसको वो जो है नीलाम करेंगे, बिडिंग करेंगे, ई बिडिंग ये की जाएगी। आगे आप देख सकते हैं एमएसटीसी के ऑनलाइन ई बिडिंग प्लेटफॉर्म पर होगी mtnl के एसेट्स की नीलामी। तो ये नीलामी करेंगे, इसके जरिए जो पैसा उठेगा वो mtnl के रिवाइवल, रिवाइवल प्लान में जो है गवर्नमेंट यूज़ करते हुए देखने को मिल सकती है। तो देखिए अभी मार्केट करंटली चल रहा है, दोपहर के सुबह के पौने ग्यारह बजे हैं और स्टॉक में पाँच परसेंट का सर्किट आप देख सकते हैं। एक बार इसके चार्ट की हिस्ट्री भी देख लेते हैं। पाँच दिन का चार्ट देखेंगे साढ़े छः परसेंट के रिटर्न है। एक महीने का देखेंगे करीब नौ परसेंट के रिटर्न दिखेंगे। छः महीने में देखिए स्टॉक ने सिक्सटी वन परसेंट के रिटर्न दिए हैं। ईयर टू डेट की बात करेंगे सिक्सटी सिक्स परसेंट चला है और एक साल की बात करेंगे तो एक सौ सत्ताईस परसेंट की बढ़त देखने को मिल रही है। तो देखिए mtnl के डेली चार्ट की बात करें तो एक्चुअली ये स्टॉक न्यूज़ बेसिस बन चुका है। जैसे इस एसेट मोनेटाइजेशन की गवर्नमेंट की तरफ से कुछ खबर आती है तब ये चलता है, फिर वापस से जो है सुस्त होते हुए देखने को मिलता है। स्टॉक ने मार्च में एक हाई लगाया था, आप देख सकते हैं करीब करीब पच्चीस रुपये के आसपास, ट्वेंटी फोर एंड हाफ एक्चुअली ये प्राइस का हाई लगाने के बाद स्टॉक अब पंद्रह रुपये तक गिरते हुए देखने को मिला था। उसके बाद फिर से बाउंस देना स्टार्ट कर चुका है। तो यहाँ आप देख सकते हैं स्टॉक पर दो हर्डल फिलहाल आपको देखने को मिलेगी। एक तो करीब करीब तीन वीक पहले स्टॉक ने एक हाई लगाया था, एक सेकंड में आपको बताऊं, करीब तेईस रुपये से लेकर साढ़े तेईस रुपये की इस रेंज से स्टॉक जब निकलेगा, तेईस से चौबीस की रेंज के बाद स्टॉक फाइनली जो है पहुंचेगा अपने चौबीस एंड हाफ के प्राइस पे, जो कि इसने मार्च में हाई लगाया था। ये जब लेवल ब्रेक कर देगा तो स्टॉक में छब्बीस से सत्ताईस रुपये, अट्ठाईस रुपये तक की भी तेज़ी आपको बनते हुए देखने को मिल सकती है। जिन लोगों ने नीचे ले रखा है इसके एसेट मोनेटाइजेशन की थ्योरी के चलते, तो आराम से लीजिए, इसको होल्ड कीजिए I mean, और स्टॉक अभी चलते हुए देखने को मिलेगा। कोई नया लेना चाहता है तो लंबी अवधि का व्यू के बिना मत लेना, ये चीज़ ध्यान में रखना, क्योंकि सारा का सारा दारोमदार डिपेंड करता है एसेट मोनेटाइजेशन पे। अगर उसमें कोई चूक हुई या डिले हुआ तो स्टॉक फिर से गिरते हुए देखने को मिल सकता है। तो देखिए एक काफ़ी छोटा स्टॉक ये है, करीब करीब फिफ्टी थ्री रुपीज़ के आसपास चल रहा है इंट्राडे में। आज स्टॉक ने साढ़े चार से पाँच परसेंट की तेज़ी जो है बनाई है। इसमें सत्तावन से लेकर अट्ठावन रुपये तक के टारगेट इनिशिएट किया गया। जिन लोगों ने ले रखा है आराम से होल्ड करिए। पचपन से सत्तावन की रेंज में जब आप स्टॉक पहुंचता है तब विचार कर सकते हैं कुछ पार्ट, कुछ शेयर्स सेल करने का।
तो देखिए बात करें इसके इंट्राडे के आज के चार्ट की, जो कि मार्केट अभी करंटली चल रहा है, पाँच परसेंट तक के आसपास की तेज़ी स्टॉक में है बन चुकी है। आप देख सकते हैं तिरपन पॉइंट बीस के प्राइस पे चल रहा है। तो देखिए बात करें rico auto के डेली चार्ट की, तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हैं स्टॉक एग्जैक्टली अपने हर्डल के पास ही ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि स्टॉक ने जून में एक हाई लगाया था उसके पास ही ट्रेड कर रहा है। फिफ्टी थ्री एंड हाफ का वो प्राइस था, करीब करीब फिफ्टी थ्री एंड हाफ के ऊपर स्टॉक सस्टेन करता है, तो इस चीज़ का वेट करिए, यहाँ पे और अच्छी तेज़ी बनते हुए देखने को मिल जाएगी। डेली चार्ट में फिलहाल कुछ खास हर्डल नहीं है। बात करते हैं हम सीधे वीकली चार्ट की, तो वीकली चार्ट पे देखिए स्टॉक जिस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है ये इसका जो है दो हज़ार उन्नीस के लास्ट के मंथ्स का कंसोलिडेशन के ऊपर का प्राइस है। यहाँ आप देख सकते हैं लगातार वीकली चार्ट पे स्टॉक ने इस प्राइस पे ट्रेड किया है और इसके ऊपर फिलहाल स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे आपको करीब करीब अट्ठावन से लेकर साठ तक के टारगेट शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकते हैं, इसको होल्ड कर सकते हैं आराम से। देखिए आज के दिन तेज़ी बनते हुए देखने को मिल रही है graphite india में साढ़े चार से पाँच परसेंट तक की तेज़ी स्टॉक में दिखी है। करीब छः सौ अस्सी से लेकर सात सौ तक के टारगेट भी स्टॉक में आते हुए देखने को मिलेंगे इस स्टॉक के। अब हम बात कर लेते हैं डेली चार्ट के बारे में, कहाँ हर्डल और कहाँ सपोर्ट बनेगा। तो देखिए बात करें graphite india के डेली चार्ट की, तो साढ़े तीन परसेंट तक की तेज़ी स्टॉक अभी मेंटेन किए हुए है और ऊपरी स्तर से हल्का सा फिसलते हुए देखने को मिल रहा है। उम्मीद है कि स्टॉक में आज अच्छी खासी तेज़ी बननी चाहिए, एटलीस्ट ग्रीन में तो स्टॉक क्लोजिंग देगा ही। चार से पाँच परसेंट तक की तेज़ी में आज क्लोजिंग मिलने की हम उम्मीद करते हैं और देखते हैं अब इसका डेली चार्ट। तो देखिए डेली चार्ट की अगर बात करें तो स्टॉक आठ सौ के प्राइस पे करीब करीब तीन बार हर्डल फेस कर चुका है। देख सकते हैं आप, दो बार मई के महीने में और एक बार करीब करीब पहुंचा था जून के महीने में, आ, करीब सात सौ सत्तर से अस्सी की रेंज में हर्डल को फेस किया था। उसके बाद लगातार गिरावट गिरावट का ट्रेंड यहाँ बनते हुए देखने को मिला। स्टॉक पाँच सौ पैंसठ तक जाता है और सपोर्ट लेता है। अब स्टॉक के लिए एक नेक्स्ट हर्डल आप देख सकते हैं, जो कि लगातार पिछले दो वीक से स्टॉक ले रहा है करीब छः सौ अस्सी रुपये के आसपास। तो पहला टारगेट ये रखेंगे छः सौ अस्सी रुपये अगर स्टॉक क्रॉस कर पाता है आज या फिर आने वाले दिनों में, तो फिर यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत और तेज़ी बनते हुए देखने को मिलेगी, जो कि स्टॉक को करीब करीब सात सौ से लेके सात सौ बीस की रेंज में ले जाने का पूरा ट्राई करेगी। तो इसको आराम से होल्ड कर सकते हैं। अच्छी कंपनी है, कोई नया लेना चाहे तब भी लंबी अवधि के लिए यहाँ पे ले सकते हैं, मीडियम अवधि के लिए भी लिया जा सकता है, क्योंकि स्टॉक इवेंचुअली अपने आठ सौ के टारगेट तो फिर से ज़रूर यहाँ पहुँचते हुए देखने को मिलेगा। चलिए बात कर लिए इस वीडियो में तीन स्टॉक के बारे में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।